मेरा opinion किया है ? जो भी बूल रहा है यह фак्ट है कि नहीं धलब नहीं है लेकिन यह मेरा opinion नहीं है क्या opinion है ? स्टार्ट से देखो क्या क्या हो रहा है ? ज़िके---- जनरली तो ऐसे भी YouTube YouTube के उपर roast वीडियो बनता ही राता है बना बहुत सार बना थीक है टिक टॉक के ऊपर भी बना और आभी यह lockdown स्टार्ट हुआ बहुत सारे लोग क्या उप्वे टीक टॉक पे बहुत सारे लोग यूटिव पे थीक है बहुत सारे यंब वो लोग में से कुछ लोग तरह Classic क्या करना क्या करनाम करना सब 10 वह ओसी थरसे बाकी ही भी प्लान कर रहते अगर माले पर चार्चा करना बाखी जो है कुछ और लोग उनका चर्चा करने का जरूरत भी नहीं है ठीक है तो क्योंकि सबसे बड़ा इसमें कल्पिट जो है अमिर सिद्धिक की है अभी अमिर सिद्धिक की का देखो दिमाग सब कोई सोच रहा है कि वह एक नंबर का सी है लेकिन है नहीं ठीक है वह सब क पहले क्या हुआ कि जो भी रोस्टिंग वीडियो चल रहा था ठीक है उसमें से कुछ के ऊपर में टॉपिक्स अपर सेलेट करके यामिर सिद्धिकी आईडी ट्वीव पर जाता है और वहाँ पर कमेंट करता है कुछ बाते बोलता है कि ठीक है और उसमें यह भी बोलता है कि कि भाई अगर आजसे हमारे उपर कुछ वीडियो बनता है तो हम स्पोर्टिंग ली लेते हैं वेगरा वेगरा यानि कि आगे जागर कि वहां पर इंकरेज कर रहा है बाखी लोगों को यूट्यूबर्स को एक तरह से कि आप बनाओ कोई दिकत निया हम तो स्पोर्टिंग ली लेकिन आगे एक दूसरे वीडियो में भी वह कैरी मिनाटी का भी नाम लेता कि हम तो बहुत अच्छा लगेगा कि अगर कैरी मिनाटी मेरे उपर रोश्ट वीडियो बनाया तो भाई उसकी ख्वाइश पुरी होगी कैरी मिनाटी ने इसके उपर रोश्ट वीडियो बनाया और डालते ही इंटरनेट पे वो एक सेंसेशन बन गया ठीके दो मिलियन व्यूज तो ऐसे ही मिल गये थे उसको करते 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 कब का वो दस मिलियन क्रोस करेंगा पता ही नी चला लेकिन सोचो कि ये जो अभी वीडियो आया था ये तो अमिर सिद्धिकी ने मांगा था ठीके अभी जब ही वो मांगा था तो फिर इसके उपर फिर आगे करवा ही क्यों किया वो आखिर आगे जा करके अब देखो अब उसको समय भी नहीं लगा और कितने अच्छे तरीके से वो पूरा प्लान किया कि इसमें से कौन सा पॉइंट उठाना है ठीके उसमें से LGBTQ community का जो पॉइंट है वो उठाया वो और उसको उठा करके फिर मुद्दा बनाया ठीके और वो फिर वीडियो पे आया वीडियो पे आकर के भी बोला लेकिन वो सब भी एक प्रोपेंगेंडा था दिखाने करें कि हम यहाँ पे आ रहे हैं वो अलग से community से उनकी बाते चल रही थी उनको प्रोवक किया अलग और उनको बोला कि भाई आप केस करो यह वीडियो हटवाओ यह एक तरीका था वो वीडियो हटाने का और उसके साथ साथ स्क्रीन पे आकर के तो नहीं लेकिन सिक्रेटली बहुत सारे अपने फॉलोवर्स को भी बोला कि जाकर रिपोर्ट मारो ठीक है जितने भी यह इस तरके वीडियो है सारे वीडियो पे जाकर के रिपोर्ट का ऑप्शन होता है और रिपोर्ट कर दिया गया यूट्यूब पे ठीक है अभी हो गया चलो इतना भी हो गया अब लोग सुझे सल्व यहां तो खतम हो जाएगा लेकिन अभी उसके चकर में भी क्या हो गया केरी का वीडियो डिलीट हो गया बहुत सारा चीज़ भी उसमें होने वाला था उसमें अभी तो धीरे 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 करके वो अपने रंग दिखाना शुरू ही किया था कितना कितना सारा वो रिकार्ड तोड़ सकता था ठीक है लेकिन नहीं उससे पहले ही यह डिलीट हो गया ठीक है LGBT Q जो कम्यूनिटी है उसका इस्तमाल करना एक बहुत बड़ा क्या बहुत बड़ा क्या बहुत है त्रूप का इकका हो जाता है ठीक है वो कोई अभी अगर यह पॉलिटिकल रूप ले सकता था अगर LGBTQ का अगर उन लोगों ने अगर कुछ भी रिपोर्ट किया हुआ है उस उपर आक्शन नहीं लिया YouTube या Google ने ठीक है तो उसके उपर फिर आक्शन हो जाएगा एक तो मतलब कारवाही कानूनी तो चलीगी चलीगी पॉलिटिकल आक्शन भी चालो हो जाएगा ठीक है तो सेफ वेव में जागर के उन लोगों ने डिल्ट कर दिया इसमें YouTube की कोई गलती नहीं है अब यहां पर बात खतम हो जाने चाहिए भाई मान लोगी तरी जीत होगी खतम करो ठीक है नई अभी कैसे अभी तो अपना असली इंटेंशन बताना जरूरी था ठीक है इसी बीच में आपका एक एक बंदे का तो YouTube पे चैनल भी आ गया और उन्होंने अपना पहला वी लोग भी डाल दिया वो अलग बात है कि अभी आतलब इंडियन YouTube इतिहास का वो सबसे जादा डिसलाइक होने वाला वीडियो है ठीक है और इधर ये आते हैं अपना ओडियो लीक करवाते हैं मेरा ऐसा मानना है वैसे तो बोला कि ओडियो लीक्ड लेकिन किसने लीक किया भाई कुछ पता नहीं और अगर लीक हुआ तो इसके उपर कारवाई क्यों नहीं हो रहा है क्योंकि आपका वीडियो कोई आपसे बिना पूछे लीक नहीं कर सकता है इसके उपर कोई कारवाई क्यों नहीं हो रही है क्यों? क्योंकि आपने खुद से इसको लीक करवाया तो यह चीज हुआ, अभी यह वीडियो इतना गंदा है, कि आप अभी क्या बता है, अभी वो खुद बोल रहा है कि रमदान था इसलिए वेट कर रहे हैं, और इस पूरे वीडियो में गाली दे रहा है, अभी रमदान तो खतम नहीं हुआ है, तो फिर गाली क्यों दे रहा है और इसमें वो इंटेंशन अपना बता रहा है कि जैसे ही रमदान खतम होगा, रमदान खतम होते ही वो अपना highly abusive disc लांच करेगा, तो अभी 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 देखो, अभी जाही सी बात है, आरे सुनो, अभी सुनो, मेन कहा है अभी बात यहां खतम नहीं हुए, बात यहां खतम हुए नहीं है, मेरे दिमाग में चल रहा है कि अभी यह घतम नहीं हो सकता है, और जब ऐसा सोचीरेश है कि अचानक से अभी अधना note audio समनी आता है, जादा नहीं, मुश्किल से है दो खतम नहीं होने वाला है यह जब तक रमजान खतम नहीं होता है तब तक यह इस आग को ठंडा होने देंगे नहीं यह इस पे घी डालते रहेंगे और देखना मतलब अगर कोई ऐसा जो यूट्यूबर जिसको एक्सपोज करने का ये पता हो तरीका मालूम होना और अगर उस टार्टिंग से लेकर कि अभी तक जितने भी डॉट्स जो है कनेक्टिंग डॉट्स को कनेक्ट करें तो उनको पता चल जाएगा कि किस तरह से क्या प्लान करके आखिर इनका डेस्टिनेशन क्या है